नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलो दोस्तों, शुरुआत आज के शुरुआत करने से पहले सब प्रथम आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और आप सभी को बहुत बहुत बधाई कि आज हमारा परिवार तीन हज़ार लोगों तक पहुंच चुका है। मैं आशा करता हूं कि हम जल्दी अब पाँच हज़ार लोगों तक पहुंचेंगे। इस तरह का आप सपोर्ट, इस तरह का आपका प्यार मिलता है, डे बाय डे हम लोग इंक्रीज करते जा रहे हैं और आप, मैं भी पूरी कोशिश करता हूँ आपको किसी भी तरह की कैपिटल लॉस ना हो सके और मेरे चैनल के साथ अगर जुड़े हैं तो मेरी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है आपको फाइनेंस फ्रीडम करवाना, फाइनेंशियली फ्रीडम करवाना आपको। तो बेसिकली मेरा उद्देश्य यही रहा है अभी तक कि आप लोगों को कॉल दे के बस आप लोगों को प्रॉफिट अर्न करवाना और सही समय पे आप लोगों को एजुकेट करना, सही समय पे आप लोगों को सही शेयर के अंदर सही मूवमेंट के साथ इन्वेस्ट कराना, सही मूवमेंट के साथ एग्जिट कराना। और आपने देखा होगा कि बहुत से लोग अपने साथ जुड़े हुए हैं, तो इसलिए डे बाय डे अपने फैमिली इंक्रीज करती जा रही है। तो मैं आशा करता हूँ आप भविष्य में भी आपका प्यार इसी तरह मिलता रहेगा और आगे भी हम इसी तरह यूट्यूब के अंदर अपने फैमिली को बढ़ाएंगे और इसी तरह आप लोगों को सपोर्ट मिलेगा तो डेफिनेटली हम लोग बड़े-बड़े माइलस्टोन हिट करेंगे। क्योंकि फ़नी वीडियोस को लेके तो हर कोई वो करता, बट जो जिस तरह ट्रेडिंग को लेके या कोई आपकी वैल्यू क्रिएट कर रहा है आपकी लाइफ के अंदर, financial freedom के लिए आपके लिए कुछ कर रहा है, उस व्यक्ति को आप सपोर्ट करते हो तो hats off you, all of you. तो thank you so much again. तो चलिए आज की शुरुआत करते हैं। तो मैंने प्रीवियस वीडियो में मैंने बोला था कल के दिन कि कल अगर हम तीन हज़ार लोगों तक पहुँचे तो मैं आपको एक ऐसा शेयर दूंगा जो आपको तीन सौ से लेकर तीन हज़ार तक के रिटर्न देगा आने वाले टाइम पे। तो चलिए उसके बारे में बात करते हैं। प्लीज़ अब अगर अभी तक आप अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो दोस्तों बात करते हैं तो कि मैंने एक शेयर चूज़ करा है क्योंकि कल न्यूज़ आई थी स्मार्ट मीटर्स को लेके। बजट के जब कल बजट अनाउंस हो रहा था तो उसके अंदर स्मार्ट मीटर मीटर्स की भी बात हुई थी। तो स्मार्ट मीटर्स के अंदर कई सारी कंपनी काम करती है, but Genus power limited, infrastructure limited, Genus power infrastructure limited ये बहुत बड़ा वेंचर है, यानी ये भारत के अंदर सबसे ज़्यादा प्रोजेक्ट इनके पास है स्मार्ट मीटर्स के, ठीक है ना। तो उसके बिहाफ पे अब इस शेयर के अंदर मूवमेंट देखने को मिलेगा क्योंकि बजट का इम्पैक्ट है। Smart meter day by day increase हो रहे हैं और आपने देखा होगा धीरे धीरे स्मार्ट मीटर का ट्रेंड आता जा रहा है क्योंकि समय के साथ साथ हर चीज़ बदलाव जरूरी होता है। तो अभी देखा होगा आपने मेट्रो सिटीज़ के अंदर कहीं कहीं पे स्मार्ट स्मार्ट मीटर्स देखे होंगे आपने और विलेजेस एरिया के अंदर आपने देखे होंगे। तो बेसिकली धीरे धीरे स्मार्ट मीटर की तबलीग हो बदलते जा रहा है, धीरे धीरे मीटर्स में बदलाव दिया जा रहा है कि smart meter day by day smart meter की डिमांड भी बढ़ती जा रही है। तो Genus power infrastructure limited smart meters के अंदर ऑलरेडी वर्किंग में है, इनके पास काफ़ी अच्छे प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट है स्मार्ट मीटर्स को लेके। अब आगे इसका बजट के बाद बजट के अनाउंसमेंट के आज आज के दिन ये कैसा शेयर चल रहा है उसके बारे में बात करेंगे और आगे कितना अप जाएगा वो भी बात करेंगे। तो Genus power इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड के बारे में। पूरा डीप एनालाइज तो मैं करूंगा नहीं, ओवरव्यू मैं आपको बता रहा हूं, और इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट भी ओवरव्यू करेंगे हम लोग, पूरा डीप एनालाइज नहीं करेंगे, ठीक है ना, क्योंकि एनालाइज करने के लिए समय चाहिए होता है। मैं तीन से चार मिनट के अंदर या दस पंद्रह मिनट के अंदर पूरा एनालाइज नहीं दे सकता हूँ, क्योंकि आधा आधा एक एक घंटा लग जाता है पूरा एनालाइज करने के लिए। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए सबसे पहले हम चाहेंगे इसका क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के बारे में बात करेंगे। तो देखिए जीनस पावर के अंदर इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया था अट्ठाईस जनवरी 2022 को, ठीक है ना। तो इसका रिजल्ट जो आया था वो लैक्स के अंदर इनकी इनकम, बट हम कंपैरिजन करेंगे अब करोड़्स के अंदर। देखिए लैक्स के अंदर इनकी इनकम्स हैं, तो हम इसको कन्वर्ट करके करोड़्स में हम जाएंगे स्कैनर की साइड पर। सबसे पहले हम तो देखिए स्कैनर की साइड पर जाएंगे, nse Bse दोनों पर रजिस्टर्ड है कंपनी। आज की डेट में इसका मार्केट कैप है 2020 करोड़ रुपये का, स्टॉक पी है इकतीस पॉइंट फोर का, स्टॉक आर ओ सी इसका चल रहा है ग्यारह पॉइंट पाँच परसेंट का, बुक वैल्यू इसकी पैंतीस रुपये की है, रिटर्न ऑफ इक्विटी इसके सेवन पॉइंट नाइन्टी एट परसेंट का है, रिटर्न डिविडेंड अभी तक कंपनी ने दिया है जीरो पॉइंट सिक्सटी सेवन परसेंट का, और फेस वैल्यू इसकी एक रुपये की है। देखिए कंपनी के अंदर उसका क्वार्टर थ्री के रिजल्ट का कंपैरिजन करेंगे तो देखिए जो इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया था, देखिए इसमें सेल थी 196 करोड़ की और एक्सपेंस था इनका 175 करोड़ का, और ऑपरेशन प्रॉफिट आया था इनको ट्वेंटी वन कर-, 21 करोड़ का। आप देखेंगे अदर इनकम में इनका 11 करोड़ रुपए की थी अदर इनकम, और नेट प्रॉफिट इनका आया था 15 करोड़ रुपए का, और ईपीएस इनको निकल के आया था जीरो पॉइंट फिफ्टी सेवन का, ठीक है। आप देखेंगे लास्ट क्वार्टर में वन एक सौ अठहत्तर करोड़ से बढ़ के सेल हुई एक सौ छियानवे करोड़, और एक्सपेंस एक सौ तिरसठ से बढ़ के एक सौ पचहत्तर हुआ था, नेट ऑपरेशन प्रॉफिट 15 करोड़ से बढ़ के 21 करोड़ हुआ, तो बढ़त देखने को मिली है। और देखिए नेट प्रॉफिट इनका माइनस में 2 करोड़ था, बढ़ के हुआ पॉजिटिव में 15 करोड़। तो देखिए घाटे से मुनाफे में आई। और सेकंड इनका ईपीएस था जीरो माइनस में जीरो पॉइंट टेन, वो बढ़ के हुआ जीरो पॉइंट फिफ्टी सेवन। तो देखेंगे आप कि कंपनी घाटे से मुनाफे में भी आई, रेवेन्यू भी अच्छा जनरेट किया और ईपीएस भी अब हमारा पॉजिटिव में आ चुका है। अब ये रेवा कंपेरिजन है, लास्ट ईयर सेल थी 169, वो बढ़ के हुए, अ, 196, और प्रॉफिट आया था हमारा 30 करोड़, वो बढ़ के घट के हुआ 21 करोड़, और हमारा नेट प्रॉफिट 29 करोड़ था, वो घट के हुआ 15 करोड़, और ईपीएस था हमारा 1.11, वो घट के हुआ 0.57। तो आप देखेंगे कि ईयर ईयर वाई हमारी सेल में तो इजाफा देखने को मिला, but operation profit, net profit और ईपीएस में घटत देखने को मिली, क्योंकि कंपनी ने उस हिसाब से प्रॉफिट, क्योंकि एक्सपेंस बढ़ गया इस क्वार्टर में, मगर सेल तो बढ़ी है, तो कंपनी ने सेल के साथ साथ अपना कर्जा भी कम किया। देखिए ना लास्ट क्वार्टर कंपनी घाटे में थी, उसको उसको प्रॉफिट में लाई, यानी माइनस में चली थी, घाटे में चली थी, तो वो भी कंपैरिजन भी बहुत अच्छा है, यानी कि रिजल्ट तो अच्छे देखे, सेल भी अच्छी देखने को मिल रही है हमारे को, quarter quarter wise, year year wise भी देखिए सेल में बड़ा देखने को मिली है। अब बजट का इंपैक्ट देखने को मिलेगा तो बजट के अंदर सब्सिडी भी मिलने वाली है इनको स्मार्ट मीटर्स को लेके, तो बेसिकली इनको ऑर्डर्स मिलेंगे अब धीरे धीरे, तो इनका इम्पैक्ट आने वाले क्वार्टर के रिजल्टों में देखने को मिलेगा। और डे बाय डे इस कंपनी की ग्रोथ होना डेफिनेटली है। स्मार्ट मीटर्स के इनोवेशन के अंदर कंपनी ऑलरेडी वर्किंग है, तो डिमांड बढ़ेगी। गवर्नमेंट ने ओपनली बोल दिया स्मार्ट मीटर्स को लेके गवर्नमेंट एक्शन में है।
तो ये चीज़ भी इनके पॉजिटिव साइन जाने वाला है इन कंपनीज़ के लिए। और तीन चार कंपनियां हैं जो स्मार्ट मीटर्स के अंदर, बट जीनस पावर के अंदर तेज़ी आने वाले टाइम पे आपको और देखने को मिलेगी। कंपनी के रिजल्ट के अंदर भी देखने को मिला है कि इस क्वार्टर में कंपनी की सेल भी बढ़ी है, साथ साथ कंपनी पिछले क्वार्टर में घाटे थे वो पॉजिटिव में आई है। ये रिवाइज थोड़ा सा डाउनफॉल देखने को मिला हमें प्रॉफिट के अंदर, बाकी कंपनी अच्छी है, ग्रोथ अच्छी है, day by day company growth देखने को मिली है। आप देख सकते हैं day by day company last तीन सेशन से ग्रोथ देखा रही है हमारे को लगातार। अब इसका वो देखेंगे हम लोग, इसका शेयर होल्डिंग देखेंगे तो शेयर होल्डिंग देखेंगे, प्रमोटर की होल्डिंग सेम है इस क्वार्टर में भी, लास्ट क्वार्टर में फाइव फिफ्टी पॉइंट फोर्टी फाइव थी, इस क्वार्टर में भी सेम है। एफ आई एस की होल्डिंग जीरो पॉइंट सतहत्तर से बढ़ के जीरो पॉइंट एटी नाइन हो गई है और पब डी आई एस की होल्डिंग फाइव पॉइंट सेवेंटी एट से घट के हो गई है फाइव पॉइंट फोर्टी, पब्लिक की होल्डिंग forty three point twenty seven है। तो बेसिकली रिजल्ट भी अच्छा, कंपनी भी अच्छा है और मैनेजमेंट भी अच्छा है, साथ ही साथ कंपनी के साथ अनाउंसमेंट का यूज यूज़फुल भी होने वाला है। अब देखते हैं आज के दिन में कैसा ट्रेड कर रहा है, उसको देखते हैं सबसे पहले। तो हम इसका गूगल पे ओपन कर लेते हैं कि किस लेवल पर अभी ये शेयर काम कर रहा है इसका, तो वो देखते हैं। तो आज के दिन पे ये 11 से दस, दस परसेंट का सर्किट मार रहा है। सर्किट की वजह वही मैंने आपको बताया था बजट में अनाउंसमेंट है स्मार्ट मीटर्स को लेकर। तो स्मार्ट मीटर्स के अंदर सबसे बड़ा वेंचर इन हो गई है कंपनी कब से 1992 से। तो ये आज ओपन होता है इकहत्तर रुपये सत्तर पैसे पे, हाई मारा इसने अस्सी रुपये का, लो मारा इकहत्तर रुपये सत्तर पैसे का, फिफ्टी टू हाई इसका चौरानवे रुपये पंद्रह पैसे का, फिफ्टी टू लो है चौंतीस रुपये अस्सी पैसे का। पाँच दिन के अंदर इसने सोलह परसेंट रिटर्न दिया हमारे को, वन मंथ के अंदर ग्यारह परसेंट रिटर्न दिया इसने हमारे को पॉजिटिव में, सिक्स मंथ के अंदर ग्यारह परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, ईयर टू डेट के अंदर भी इसने मोटा मोटा बारह परसेंट रिटर्न दिया हमारे को पॉजिटिव में। आप भी देखेंगे आज की डेट में भी ये पूरा दस परसेंट के तेजी के साथ भी ट्रेड कर रहा है, बीच में प्रॉफिट बुकिंग फिर से अब ट्रेंडिंग हो गया है। तो चलिए चलते हैं इसका चार्ट पर समझते हैं और कितना जाएगा और कितना प्रॉफिट देगा। तो सबसे पहले हम वीकली चार्ट देखेंगे क्योंकि थोड़ा लॉन्ग पर्पज से भी देख रहे हैं शेयर को। देखिए इस वीक इसमें जो कैंडल बन रही है, ये कैंडल अच्छी खासी बुलिश कैंडल बन रही है। इस वीक भी एक पूरे शेयर देखिए एक पूरा अप ट्रेंडिंग की तरफ चल रहा है, यानी कि यहाँ पे करेक्शन आई थी, फिर इस यहाँ से फिर से वापस अप ट्रेंडिंग की तरफ आ चुका है। और देखिए यहाँ पे एक हैवी वॉल्यूम के साथ वॉल्यूम बार अच्छा खासा बना और एमएसीडी पूरा क्रॉस मूविंग आने को तैयार बैठी हुई है और आरएसआई हमारा अब 60 के पास जा चुका है। तो डेली वीकली चार्ट पे अच्छे खासे इंडिकेशन देखने को मिल रहे हैं और वीकली चार्ट पे देखिए पूरा गैप अप फिल हो चुका है। अब चलते हैं डेली चार्ट पे, तो डेली चार्ट पे क्या इंडिकेशन देखने को मिल रहे हैं हमारे को। देखिए आज के दिन एक अच्छा खासा बार कैंडल बन रहा है, बहुत अच्छे खासा वॉल्यूम के साथ बन रहा है। और देखेंगे आप कि आज एमएसीडी में ब्रेकआउट आ चुका है और आरएसआई हमारा सिक्सटी सत्तर के आसपास जा चुका है। तो अब तेजी के इंडिकेशन और है, इसमें तेजी और बनेगी। अगर आपके पास होल्ड किया, अगर फ्रेश बाइंग करना चाहते हो तो इसके अंदर एक सौ पिचहत्तर रुपये का स्टॉप लॉस से बाय करेंगे हम लोग, क्योंकि पिचहत्तर रुपये एक सपोर्ट है, पिचहत्तर का लेवल जिस दिन ब्रेक करेगा उसमें गिरावट देखना, बट मुझे नहीं लगता यहाँ से गिरावट होगी, यहाँ से तेजी ही देखने को मिलेगी। जल्दी शेयर तीन डिजिट में देखने को मिलेगा आपको। मेरे डेढ़ से दो महीने का टारगेट दूंगा इसमें, क्योंकि सौ रुपये तक के टारगेट आपको देने वाला हूँ। अभी यहाँ से अच्छे दमखम देखने को मिलेगा, न्यूज़ का इम्पैक्ट है और आने वाले टाइम पे और भी तेजी दिखाएगा शेयर। यहाँ से 300% के रिटर्न भी आपको दे सकता है। आज की डेट पे भी आप इसमें इन्वेस्ट करते हैं और थोड़ा लॉन्ग पर्पस के रखते हैं शेयर को, अगले क्वार्टर रिजल्ट तक तो और भी मूवमेंट आपको देखने को मिलेंगी। अब देखिए यहाँ पे एक अच्छे खासा वॉल्यूम बार देखने को मिला, अच्छी खासी बुलिश कैंडल बन रही है और देखिए एमएससीडी पे भी ब्रेकआउट मिल चुका है हमारे को, क्रॉस मूव हो चुका है और आरएसआई भी हमारा अप ट्रेंडिंग है, सत्तर, सत्तर परसेंट के सत्तर के आसपास चल रहा है। और देखिए यहाँ पे एक हर्डल बना हुआ था, यानी कि इस कैंडल पर सपोर्ट ले चुका है, यानी थ्री मंथ्स के हाइस पे भी शेयर इस टाइम पर ट्रेड कर रहा है। अगर गिरावट होती है इसमें, गिरावट में बाय करिए, पिचहत्तर रुपये का स्टॉप लॉस से बाय करिए, तो यहाँ से अपना पहला टारगेट है पचासी रुपये का, ठीक है। ये जो कैंडल का हर्डल बना, देखिए इस कैंडल पर सपोर्ट ले रहा है, तो ये कैंडल जो पिचासी के इसी कैंडल को पूरा का फिल करेगा तो पिचासी आएगा, तो दूसरा टारगेट है मेरा नब्बे रुपये का, नब्बे जैसे हिट करेगा पिचासी के बाद तीसरा टारगेट है मेरा सौ रुपये का। इसमें सौ रुपये तक के लेवल मेरे को अब समय के साथ दिखना है और जिस तरह से अनाउंसमेंट मिली बजट का, उसका इंपैक्ट देखने को मिला, रिजल्ट भी अच्छा है, रिजल्ट का इंपैक्ट देखने का था वो खराब जितना होना था वो हो चुका है, बट अब शेयर में मूवमेंट देखने को मिला है, न्यूज़ का इंपैक्ट देखने को मिला है, तो आप पिचहत्तर रुपये का स्टॉप लॉस से बाय करिए। पहला टारगेट अस्सी रुपये, पिचासी रुपये का, दूसरा टारगेट नब्बे रुपये का, तीसरा टारगेट सौ रुपये का, तीन टारगेट बाय करिए, पेशेंस होल्ड रखिए। मैं आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जिनका जानकारी से आप सहमत हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.